अकबर महान क्या किया था महान वाला काम उसने और महाराना परताब कौन था अच्छा रोमांस के लिए सिरब हिंदू धरम मिला है हिंदू धरम भी मिला है रोमांस के लिए हिंदू धरम है नहीं सनीमा में मुहम्मत के बारे में नहीं बनेगी जो फिल्में बनेगी हिंदू के इस तरीके से आप कैसे बात कर सकते हैं पीछे जाईए इस तरीके से आप कैसे बात कर सकते हैं आप सामने देख सकते हैं किस तरीके से नमशकार मैं पूजा आप देख रहे हैं जनित आवाज इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के जंतर मंतर पर लगाता रहा विरोध परदर्शन के लिए जो बजरंग दल वाले हैं वो आई हुए हैं क्यूं कि उद्धैपूर में इस तरीके से गला रेत कर जो है कनहिया लाल की हत्या कर दी गई दो मुस्लिक यूवकों द्वारा तो उस आतंकी घटना बताया जा रहा है और आतंकी घटना है भी उसी के चलते यहां पर लगातार प्रटेस्ट किया जा रहा है विरोध परदर्शन किया जा रहा है लेकिन आप देख सकते हैं सीधी सीधी तस्वीरें लेकिन उन्हें जो है 24 गंटे के अंदर अंदर अरेस्ट भी कर लिया गया है लेकिन इनकी मांगे क्या है वही हम लोगों से जानेंगे इनके हातों में लगातार आप बैनर देख सकते हैं सामने हिंदू की हत्यारों को तत्काल फ कर दी गई है कनेया लाल की क्या कुछ कहना चाहते हैं अब भी कहने का वो क्या कहा जाए कुछ भी नहीं रहागी अब तो अब तो शुरुआत हो चुकी कि तालीबान हमारे बारत में दस्तक दे चुके अब हम मुख दर्शक बनके रखें अपनी बचाव करें या हम उसको जव प्यार मोबत अमन चैन यह सर्फ एक नाम और सिर्फ एक जूटा वहम है जो साब के सामने चेरा आ गया कल के बाद अगर कोई भी यह कहे कि मासूम है इनको कुछ भी ऐसी संग्या देना बहुत बेचारे हैं बहुत गए गुजरे हैं तो समझ लो कि हम अपने उपर गाली दे कि उन्हें जो भी का सच का उसके बावजूद मतलब इतना है कि सर का हड़ से अलग कब तक चलेगा लेकिन उनकी अरेस्टिंग तो हो गई है न आप फिर क्यों रोडों पे उतरे हुए हैं अरेस्टिंग होगी है उनके पूछे तो पूरी टीम लगी हुई है उन दो व्यक् से लागे दूं कि आप काट देंगे हम कसाई नहीं है हिंदू के साओं कि रहे हैं तृल Gaming किन उनकी सोच सोच का फर्क है क्ला PC तो ह हिंदू जो हिंदू तवात की बात करहे हैं हमारी सोच में कहँ वर बीशब्त नहीं है पर उन्होंने कहके गला काटा शुकरवार को उन्होंने ऐलान किया कि वो गला काटेंगे और मंगलवार को गड़न काटके वो वीडियो पना के फिर दुभार जाल रहे हैं तो यह सब जो घटना हुई है किस लिए हुई है आप यह जानते हैं यह जानते क्यों नहीं है त्यूं है यह नुपूर सर्मा के एक वियान के उपर हुआ है जो कि उसमें कोई شब्ट गलत नहीं है ना उन्हेंने किछी को गाली दी ना कुछ ऐसा गलत शब्ट'd का शर्मा तो लगातार जो है टाइमस इंडिया नाव पे बैठ कर पैगंबर मुहम्मद पर सीधा सीधा टिपड़ी कर रही थी और पूरा अरब देश जो है सामने आया पूरे देश जो है पूरे भारत देश को है थूथू हो रही थी उस पर आप क्या कहेंगे तक अभी तक अन आयात में वही तो बताया है वही बताया है जो उनकी आयात में लिखा गया उसको उसने दोरा है और दोहरा के बताया है अभी आपको बॉलीवूट की फिल्मों के बारे मालूम है देश के अंतर कितनी हिंदूों के बारे में फिल्में बनती है जो वा गरीब जिसमें हमारे फिल्म हमारे देवी देवताओं का मजाक उड़ाया जाता है तब हमने मजाक उड़ाया जाता कहीं नहीं उड़ाया जाता सिनिपार के वारे में नहीं रूम मिला रोमांस के लिए हिंदु धरौ चाइब के यह भी तो सिनिमा था कसमीर फाइल्स औही हैं कसमीर फाइल्स में खिसको भगाया गया, वहां पर कौन रहते थे कि सरकार थी, सरकार किसिकी थी सरकार तो आपको मालूम है किसकी, वह भाग गया था जिसकी थी भारुक अबदॉल्ला आप गलत थे गलत बोल रहे हैं ऐ पढ़े हैं किसके बारे में पढ़ें आप कभी जम्मू कश्मीर गई हैं पंडितों से मिली हैं कश्मीरी पंडितों से मैंने बात दिया सावासी दिया सरकार को अरे आप एक तरफा ये ये कई ये हमारे हमारे देश को है ना कई चीजों कई चीजे में गलत पढ़ाई गई है जैसे अकबर महान और एक मिंट अकबर महान तो महाराना परताब कौन था कांग्रेस कहां से आ गई इधर आ जाई यह तरीके के आप पता है ना उदेपूर में क्या हुआ है उसको क्यों हिंदू के फेवर में लिखेंगे क्यों सार मैं हिंदू नहीं हूं नहीं हूं नहीं नहीं पता हिंदू है कि नहीं लेकिन सवाल कर रहे हैं पीछे जाईए इस तरीके से आप कैसे बात कर सकते हैं क्यों आपकी बाते करें कि सामने देख सकते हैं किкими आपके नाम लेकर ये बोलते हैं कि पुज़ा माथूर क्या बैटकर उस तरीके से लोग बता रहे हैं आप सामने देख सकते हैं इन लोगों से ही जहां बात कर रही थी लेकिन इनों ने बात करने से इनकार कर दिया शायत सचाई से भागते हैं ये लोग शायत इसलिए ये सम्विधान पर भरोसा नहीं करते हैं जबकि 24 गंटे के अंदर उनकी अरेस्टिंग हो गई है समविधान है कानून है अपनी तरीके से परक्रिया काम कर रहा है लेकिन यह लोग जो है लगातारिया पर विरोध पर दश्चन करने आए हैं रोडों पर उतर चुके हैं इन्हीं लोगों से जब मैंने यह जानना चाहा और पूछना चाहा तो आके एक व्यक्ति है जो बताने लगते हैं कि इस तरीके से इन्डियूज दिखाएंगी आप सामने तस्वीर देख सकते हैं मुद्धा क्या था लेकिन यह जैश्री राम के नारे लग रहे हैं अगर जबकि ऐसे जो घटना हुई है उद्यपूर में उस घटना को लगातार आतंकी घटना गोशित किया जा रहा है बोला भी जा रहा है और लगातार मुस्लिम संगठन है वो भी इसकी भर्चना कर रहे हैं कि इस तरीके का क्रित्य करना कोई इंसान का काम नहीं है वाकई में ऐसे लोगों की बर्चना होनी चाहिए क्यूंकि इस तरीके का क्रित्य एक एक इनसान नहीं एक ह्वानी कर सकता है लेकिन उसको तूल देकर राजनीति कैसे बनाया जाता है आप सामने तस्वीरे देख सकते हैं कि इन लोगों से मैं जब पूछ रही थी तो इन लोगों ने जवाब देने से इंकार कर दिया यही है इनकी हकीकत और किस तरीके से लोग पीछे हट रहे हैं अगर सवाल करना सवाल करना लोक тंत्र में सभी के उपर लागु है सभी लोग अभी व्यक्ती की आजादी है सवाल कर सकते हैं जबाब दे सकते हैं लेकिन यALD लगातार इस channel को पूरा बजरंग दल यहां पर मौझूद है एक जो जिस तरीके से उध्यपूर में हत्याकान जो हुआ है उसके तहत यहां पर सभी लोग मौझूद है पूरा बजरंग दल मौझूद है लेकिन वहीं जो अगर नुपुल शरमा इस तरीके की टिपड़ी करती है उसकी जैश को मैं बोल नहीं सक्त यहां पर लगातार इस तरीके के नारे लगा है यह तरीके से मनुवादी लोग घातार संविधान को चोटिक पर चोट कर रहे हैं और लगातार एक कानून पर क्रिया को अपने हाथों में ले रहे हैं लगातार यहां पर इस तरीके के नारे लगना आप समझ सकते हैं इसी तरी से देखते रही है जनीत आवास मेरे सभी धर्मेंद के साथ मैं पूझा अधिली जंतरमंतर